Hello everyone this is Kirti from channel Kirti Pappadasharma Welcome back to my channel और आज में लिक्या ही हूँ कुछ tips & tricks और कुछ treatments dry skin वालों के लिए जिनकी skin बहुत ज़दा dry है या थोड़ी dry skin में जो होता है moisture बिल्कुल नहीं के पराबर होता है बिल्कुल भी नहीं होता है moisture इसके विज़े से जो dry skin वाले हैं उनको बहुत ज़दा problem से face करनी परती है जो dry climate होता है हवा चलती है UV rays होती है sunlight UV rays होती है वह बहुत ज़दा effect करती है और बिस आपके skin को बिल्कुल आपका moisture है sunlight होती हो बिल्कुल सक कर लेती है मैं आपको tricks & tips दोंगी जो आपको help करेंगी कभी भी अपने face को steam ना दें अब dry skin वाले जो लोग हैं उनके लिए बहुत हामफूल होता है steam लेना कभी भी अपना face warm water से या गरम पानी से आप ना दोए dry skin वालोग के लिए बहुत हामफूल होता है steam लेना या गरम पानी से face को wash करना वह आपके जो natural moisture होता है आपके face में वह totally suck out कर लेता है so please skip करना avoid करना कि आप जब भी आप face wash करें तो tap water से face wash करें और जितना हो सके summers में आप face को wash करें और please towel से face को clean ना करें yes towel से बिल्कुल clean ना करें अपने face को उसको naturally dry होने दे यह आपके लिए tip no.2 हमेशा अपने face के लिए soap या face wash यूज करें वह बिल्कुल ध्यान से आप skin के लिए choose कीजिए जो सिरफ dry skin के लिए face washes या soaps होते है आप वही यूज करें all skin type वाले face wash या soap नहीं यूज करने है आपको आप देखिए आप पूरा उसमें लिखा होता है इसमें क्या क्या है और को उनकों जो skin types के लिए face washes है आप वही face wash या soap जो भी आप ट्राय करते हैं वह आप सिरफ dry skin वाला ही ले tip no.3 यह है कि आप at least 15 days तक 15 days के अंदर अंदर 15 days में अपने face से नहीं अपने आपको time धी पाते हैं तो at least 15 days में तो आप एक दिन time नहीं का ली सकते हैं आपको आपको नरीश यह आपने आपको care करने के लिए क्यों समर्ज में बहुत important होता है आपने skin को बहुत जादा care की ज़रत परते हैं बहुत important भी होती है सो मैं आगे वीडियो में आपको masks और scrubs और face packs बताऊंगी जो totally homemade है natural remedies से बने हुए है अब प्लीज उनको try केर के देखिए अगर आपको फरक परता है तो आप आगे अपने friends को भी बता सकते हैं और hopefully आपको सब कुछ चीजे फरक पढ़े अगर आपको लगता है कि कोई चीज आपको suit नहीं कर रही है तो मैं उसमें अलग-अप्शन दे रही हूं choices दे रही हूं कि अगर एक mask आपको suit नहीं कर तो आप दूसरा try कर सकते हैं home remedies हैं तो आपके skin को वह हम नहीं करेंगी trust me और दूसरी बात यह होती है कि जो natural products होते हैं जैसा कि जो fruits हो गए या घर में जो normally चीजे मिलती है fruits, vegetables हो गए या कुछ भी हो गया जो home remedies में आते हैं वह कभी भी आपको side effects नहीं करते हैं हाला कि अगर आपको कि इस allergy है तो वह एक अलग चीज है बट फिर भी आपको वह चीजे बिल्कुल harm नहीं करेंगा आपकी skin को अगर आपको फायदा मेरे इस वीडियो को end तक देखें ताकि आप जो मैं आपको आगे mask और face scrubs औ face packs मैं share करूं आपको देख सकें आप इस वीडियो को end तक देखें अगर यह आपको वीडियो अच्छे लगे तो अपने friends साथ share करें मेरे चैनल को subscribe करें और प्लीज में कमेट सेक्षिन में जरूर बताएं ट्राइ करने के बात कि आपको यह सारी remedies कैसे लेगी फर्स्ट मास्क जो है हमारा वो है banana honey mask 2-2-3 spoons आप mashed बनाना लीजिए और 1-3 spoon honey का और honey को अच्छे से mix कर लीजिए एक thick layer apply कर लीजिए उसको 10 minutes तक रखें और उसके बात wash कर दें second mask जो है उसके लिए हमें चाहिए बेसन और दही तो चमच आप बेसन लीजिए और दही लीजिए ताकि उसका paste बना सके 10 minutes के लिए अपने face पे लगा के फिर wash करते है जो हमारा mask है वो sun tanning के लिए आप तमाटर का पल्प लीजिए उसको कदुकस करके जुसका पल्प नेगा उसको एक टोरी में निकाल लीजिए चमच हनी डालीजिए और अच्छे से mix करके उसको ड्राइनेस को ठीक करता है मौश्राइज करता है वो हमारे skin के dead skin cells को रिमूव करता है और हमें natural जो मौश्र होता है वो प्रोवाइट करता है तो नों का अच्छे से mixture बना लेंगे इस scrub से हम हलकी हातों से एक मिनट तक मसाज करेंगे स्क्रबिंग करेंगे उसके बाद हलकी से गरम पानी से उसको हम वाश कर देंगे स्क्रब है हमारा green tea और honey scrub इसका मैं एक full video बना चुकी है इस scrub के उपर आप description box में चाहके check कर सकते हैं से हम अच्छे से अपने face पे मसाज करेंगे 5-7 मिनट तक फिर उसके बाद हम इसको tap water से clean करेंगे और उसको air dry होने देंगे करेंगे face pack की और हमारा पहला face pack बनेगा papaya से यानि के papita यस यह हमारे लिए बहुत beneficial लदा समर्स में दो चम्मच papaya लेंगे mashed और उसको अपने face पे directly लगा लेंगे और उसके बाद टीशू पेपर या गीला हैंकी उस पे अपने face पे रख लेंगे ताकि वह slip न हो को हम 10-15 मिनट अपने face पे रखेंगे और उसके बाद इसको हम wash कर देंगे इन face pack जो हम बनाएंगे वह बनाएंगे जिसको हम योगर्ट या कर्ड भी बोलते हैं और विटामिन E का ओयल कैपसूल मिलते हैं easily market में दो चमर्ज दहीं लेंगे और एक से दो कैपसूल विटामिन E के लेंगे और इनको दोनों को अच्छे से मिक्स करके 15-20 मिनट अपने face पे रखेंगे 20 मिनट रखने के बाद हम इसको cotton से अराम से cotton से क्लीन करेंगे और उसके बाद हलकी गरम पनी से face wash कर लेंगे इसका प्लीज द्यान रखें कि स्क्रबिंग के बाद आप कभी भी डिरेक्टली 30 मिनट तक अटली sunlight के contact में ना जाएं मास्क, स्क्रब या face pack लगाने के बाद 30 मिनट तक आप अपने face को soap या face wash wash ना करें आप चाहें तो आप moisturizing cream लगा सकते हैं आप चाहें तो आप moisturizing cream लगा सकते हैं